जो इसका सेकेंड पार्ट था इन्वार्मेंटल इस्सूज एंड बादस्टी जो टॉपिक हमने लिया हुआ था तो बादस्टी मिन्स बाइलोचिकल डावर्स्टी डावर्स्टी मिन्स वराइटी एंड वेरिबिलिटी आफ लिविंग बींग्स और यह तीन तरह की होती है एक होती है जेनिटिक बादस्टी डावर्स्टी डावर्स्टी विदिन स्पीसिस इस्पीसिस डावर्स्टी डावर्स्टी इन बीटिमिन स्पीसिस और थर्ड होती है एको सिस्टम और एकोलोजिकल डावर्स्टी डावर्स्टी अवर्स्टी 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 for our survival it gives us ethical, social and economical values it provides different types of produce like agricultural produce, forest produce, medicinal produce it gives us direct and indirect benefits so this is important for us so we have to conserve it we have two methods of conserving biodiversity biodiversity is important biodiversity is three types biodiversity is in any way in any way this is three types this is important for us it means that we should conserve it we should save it so conservation of biodiversity is two methods one is known as in-situ conservation in-situ conservation means conservation of biodiversity in its natural habitat वो पौधा वो अनिमल जहां कहीं मिलता है हमको उसको वहीपर कंजर्व करना है वहें उसको मुल्टिप्लाई करना है इसको हम बोलते हैं in-situ conservation दूसरा मेथड है एक सीटू कंजर्वेशन स्वरी इग्जामपल्स इन सीटू कंजर्वेशन के इग्जामपल है नेशनल पार्क रास्टे उद्दान सेंचूरीज वाइस पर रिजर्व्स हम यहां पर फ्लोरा और फना को कंजर्व करके वहीं उसको मल्लिप्लाई करते हैं दूसरा मेथड है एक सीटू कंजर्वेशन आउट साइड इट्स नेचुरल हैविटेट वह जहां पर पाया जाता है वहां पर कंजर्व हम नहीं कर पा रहे हैं due to causal factors are still active which are reducing its population, its number, जो causal factor है, जो कारक हैं, वहां पर उसको कंजर्व नहीं कर पा रहे हैं, उसको नहीं रोप पा रहे हैं, इसलिए क्या कर रहे हैं कि हमको वहां तो उसको हटा करके, उसको उसके प्राकरतिक आवास, नेचरल हैबिट स्टेट से हटा करके, कहीं पर उसको multiply किया जा रहा हैं, जिससे juice हैं, आर्वोरेटा है, aquarium है, seed bank है, gene bank है, ठीक है, आर्वोरेटा है, वहां पर हम उसको रख करके, वहां पर उसको multiply कर रहे हैं, और उसके पास उसको हम नेचर के अंदर डाल दे रहे हैं, तो हमारे पर दो methods हैं, इस biodiversity को बचाने के लिए, ex- in-sidu और in-sidu conservation, कुछ facts को हम discuss करना चाह रहे हैं, कि total land area जिसको हमने अभी कुछ देर पहले भी कहा था, कि total land area जो है, वो 51 करोर स्क्वाइर किलो मीटर है, और इसका 26% area आज के टाइम में forest area, that is 38.7 million स्क्वाइर किलो मीटर, और सबसे interesting है, कि 40% of global forest land is in South America, Africa and South Asia, जो South Africa है, South America है और South Asia है, ये जो point है, ये जो countries है, ये जो place है, ये ट्रॉपिक आफ कैंसर टॉपिक आफ कैप्रिकॉन के बीच में मिलते हैं, ये tropical area है, जहां पर high rainfall और high temperature होता है, तो out of this total forest area, total forest area का 40% forest area, ये यहां पर मिलता है, जो कि जोन है, ट्रॉपिक आफ कैंसर टॉपिक आफ कैंसर टॉपिक आफ कैप्रिकॉन के बीचे पाये जाता है, क्यों? क्योंकि यहां पर rainfall जादा है, यहां पर temperature जादा है, इसलिए यहां पर diversity भी सबसे जादा होती है, सबसे जादा डैवर्सिटी, चाहे वो प्लांट हो, चाहे वो अनिमल हो, वो टॉपिक आफ कैंसर टॉपिक आफ कैप्रिकॉन के बीच में ही मिलता है, बिकाज इस इस अईडियल सिच्वेशन फॉर दीज, दियर आर 5 मिलियन तो 100 मिलियन स्पीशिट अन इर्थ, यह माना जाता है, पांच से लेके 100 मिलियन स्पीशिट है, और आज की देट तक, वी हैव कैटलॉग वनली 1.9 मिलियन स्पीशिट, इन ग्लोबल लेबल, दियर आर 35, 36 होट स्पोर्स, ठाट स्वीश्ट इन इस होटस्पोर्स इन ग्राट स्वीशिट व्यज कोईट इन हैं, 328.9 मिलियन हैसिर स्वीश रेप्ट ज विलियन एंट इन तो ब्लोबल, geographical area India having 1% of forest area but India having more than 35% of the cattle and human population at present the forest cover of India is 24.56% this is FSI applied 2021 2021 2021 के Forest Survey of India की रिपोर्ट के हिसाब से आज की डेट में भारत के टोटल जियोग्राफिकल एरिया का 24.56% एरिया अंडर फॉरेस्ट है जबकि Forest Policy 1952 के हिसाब से 33% आफ टोटल जियोग्राफिकल एरिया सुट भी अंडर फॉरेस्ट भारत के टोटल भूभाग का 33% एक तिहाई भाग जंगल में होना चीए जबकि आज के डेट में भी हमारे पास केवल 24.56% है उसमें एक बार और ती इन हिल्स दिसेज 60% पहाडी चेतर का 60% प्लेंस का 20% ओवर आल भारत के टोटल जियोग्राफिकल एरिया का एक तिहाई में 33% एरिया शुट भी अंडर फॉरेस्ट होना चाहिए था भारत के अंदर एक वन लाग 39,000 स्पीस और प्लांट्स अनिमल्स और मैक्रोब्स आर रिकॉर्ड़ड़ दन फोर लाग स्पीसिज आर एक तो बी अडेंटिफाइड भारत के अंदर एक लाग 49,000 प्लांट अनिमल और माइक्रोब्स पीसिज को केटलॉग किया जा चुका है और आज के डेट में भी 4,000,000 स्पीसिज ऐसी है जिसको अडेंटिफाइड नहीं किया गया, केटलॉग नहीं किया है, इन इंडिया, दियर आर थ्री मेगा सेंटर्स आफ इंडेमिज, इंडेमिज मेंस एक्ट्वल लिविग कंडीशन, एक्ट्वल पॉइंड पॉइंड प किसी प्लांट, किसी ऑनियęल कि उतपत्ती का जो इस्थान होता है उसको बोलते हैं इंडेमिज. in india there are 26 micro centers of in damage and in india there are four hot spots in india there are 40 000 plus species of wild plants 89 000 species of wild animals at least 320 species of wild relatives of crop have been originated here means they are endemic to india threat to biodiversity what are what is what are the threats to our biodiversity is in short i will discuss you one by one deforestation and overgrazing deforestation and overgrazing is the biggest threat to our bodies i have already told you overgrazing means grazing of animals more than the carrying capacity carrying capacity means a land successfully withstand a number of animals in a particular land area a jameen a grassland jiske under land ki productivity land ki chmata ke basis peh wo kitnye animal ko safalta purwak apne oopar graze kar sakti hai agar utne number of animals ko hi hama usma permit karay to graze to graze to healthy grassland maintain ho jayega ya hama rotational grazing karay to graze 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 if overgrazing is there if animal permitted is more than carrying capacity this is dangerous to desired palatable grass and invasion of or coming up of undesired grasses and ultimately it reduces the biodiversity of grassland so the first trait is deforestation and overgrazing another trait is habitat destruction and fragmentation of area habitat means actual living condition for a particular plant or a particular animal if we destruct their habitat it means we are creating unfavorable condition for that plant or that animal and if we fragmented this area we if we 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 partition this area it will also affect the biodiversity another trait is poaching and hunting off animals for fluss for fur for skin for horn for other purposes if we are killing the animals we are affecting or we are reducing the biodiversity forest fire is another cause of threat to biodiversity of grasses of serves of microorganism or micro get the micro ecosystem of that area over exploitation of the resources is also a big threat of biodiversity natural calamities also caused are also a threat of biodiversity pollution of various kinds and release of toxic substances is threat to biodiversity soil erosion and soil loss a loss of nutrient is said to biodiversity if nutritional label of the soil is lost the productivity is affected if soil erosion is there it means plants the plants exist on this particular soil is moved from this place so erosion and nutritional loss of soil is threat to biodust population pressure and unequal distribution of resources is also a big threat to biodust expansion of agricultural land or conversion of forest land into x agricultural land or other methods of insectification of felling of trees is also a threat to biodust is spreading urbanization and establishment of industries felling of trees is the conversion of agricultural land for urbanization for industries for other activities reduces the biodiversity इसमें मैं डिसकस करूं हमारे सामने तीहरी डैम इग्जामपल है तीहरी डैम जो था वो हाइली पॉपलेट डिस्ट्रिक था उत्रागन बनने से पहले तीहरी डैम बनने से पहले जब वहाँ पर तीहरी डैम प्रपोस किया गया तीहरी डैम बना दिया गया तो उस हाइट के बाद जितना भी एरिया था ये वैली तीहरी जो एरिया है वो वैली था और वहाँ पर डैम बनने से करीब करीब डैम बनने से उससे पहले का कम से कम 135 किलो मीटर हम अल्मोडे में रहते हैं, अल्मोडे से रुद्रपुर की जो डिस्टेंस है, वैसे ही टेरी डैम बनने से उसके पीछे की उतना डिस्टेंस, एक सो पैंतिस किलोमीटर का जो एरिया था, उस कंटूर लाइन के उपर, वो सब समर्ज हो गया, उसमें बहुत सा एरिया अगरिकल्चर एरिया था, बहुत सा एरिया मेडिसन प्रांस का एरिया था, बहुत सा एरिया फॉरेस एरिया था, बहुत सा एरिया पॉपलेशन था, के हर्दवार रोड पर वहां पर फारेस्ट को फैल किया गया यहां भी बाइड़ास्टी लास की गई उन लोगों को वहां बसाया गया उनको इंप्लाइमेंट दिया गया तो हमने वहां पर बाइड़ास्टी लास की और हमने यहां पर बाइड़ास्टी लास की अगर हम इसको assess करें तो हमने बहुत बड़े amount में plant, animal, human population का displacement हो गया बर बहुत से plant और animal को हमने वहाँ से displace किया या bad asty loss ही तो construction of big dam is also threat to bad asty. अगर bad asty loss हो जाती है तो क्या affect पड़ेगा जो हम environmental crisis की बात कर रहे थे तो अगर bad asty loss होगी अगर bad asty strengthen है, bad asty अच्छी है तो sustainability maintain होती है अगर bad asty loss होगी तो global warming and climate change जिसको हमने discuss किया यह problem हमको face करनी पड़ेगी फिर example देता हूँ कि अगर हमने एक leaf भी फैल किया इसका मतलब कि हमने photosynthetic process को चेक कर दिया, photosynthetic process check करने का मतलब है कि हमने carbon की concentration को environment में बढ़ा दिया और उसके impact आपको पता ही है, due to change in decomposition rate by microbes अगर bad asty loss होगी तो microbial activities कम हो जाएंगे, soil erosion और loss in fertility, soil erosion होगा और soil fertility loss होगा, pollution increase हो जाएगा, जो nutrient cycling है, hydrogen cycle है, वो alter हो जाएगी, वो modify हो जाएगी, जिसका negative effect पड़ेगा, reduce gene pool, food chain alter हो जाएगी, hydrogecal cycle effect होगी, और अब हम इसके last session पे आते हैं कि अगर bad asty इतनी important है, bad asty conserve करने की यह methods हैं, और bad asty के को एक threat कौन सी है, और bad asty loss का impact क्या होगा यह हमने discuss कर लिया, अब हम यहां बें discuss करते हैं, कि how to conserve this bad asty is maintenance of the integrity of the habitat हमको habitat को maintain करना पड़ेगा, habitat means actual living condition for plant and animal, जहां पर plant और animal रहते हैं, उसके habitat को integrate करना पड़ेगा, उसके habitat को maintain करना पड़ेगा, जिससे कि उनकी productivity पड़े और quality of the desired produce to grow and reproduce well, जिससे कि वो multiply हो सके चाहे वो flora हो, चाहे वो फना हो, तो first conservation measure is maintenance of the integrity of the habitat, हमको habitat को maintain करना है, prevention and control of forest fire, forest fire को check करना पड़ेगा, क्योंकि forest fire से जो भी बहुत से losses होते है, microbial activities effect होती है, seedlings, saplings, forest vegetation का loss होता है, burning of grassland has to be controlled, production can be given to wild lives, forest fire से, large number of animals, large number of floral population damage, excessive cutting should be eliminated, unnecessary and excessive cutting of trees is eliminated, only mature trees should be harvested and new seedlings should be placed, replace the harvested tree, हमको unnecessary cutting को रोगना पड़ेगा, किवल mature trees की cutting कर सकते हैं, करनी चाहिए और जितना area हमने clear किया है, उतना area हमको reforst करना चाहिए, fragmentation of forest area, wildlife habitat which decreases the biological diversity should be minimized, हम जो area fragment कर रहे हैं, जैसे राजाजी नेशनल पार्क है, जिसके बीच से railway line जाती है, तो हमने क्या किया कि elephant movement को, हमको एक corridor देना चाहिए था, देना चाहिए, जिससे कि वो movement, forest के अंदर free movement कर सकें, पर हमने क्या क्या उसको fragment कर दिया, हमने वहाँ पर कुछ villages बना दिये, बीच में कहीं पर कोई industry बना दी, इसका मतलब है we are obstructing the movement, so fragmentation of forest area, wildlife habitat, so decrease the biological diversity should be minimized, fragmentation of forest area, destruction of habitat को कम से कम करना पड़ेगा, to maintain the biodiversity, why is management in the control of insects and disease that attacks the tree, हम agriculture crop के अंदर भी, tree crop के अंदर भी, अगर हमको insect और diseases को attack को check करना है, तो या तो हम integrated paste management method को adopt करें, या हम biological control methods को adopt करें, in place of chemical control methods, जिससे की biodiversity conserve हो सके, measure to check the wind velocity in desert, planting wind breaks across the direction of winds, to check sand dunes expansion, sand dunes के expansion को कम करने के लिए wind breaks का use करना पड़ेगा, sand dunes को conserve करना पड़ेगा, control man-made forest fire, 95% of the forest fire is by man, this is man-made fire and less than 5% of forest fire is natural fire, that is by rolling stone, by lightning and by rubbing of the branches, natural forest fire पूरी दुनिया में 5% से कम होता है, बाकि जो forest fire होता है, man-made fire होता है, man-made fire में भी कुछ forest fire जो होता है वो intentional होता है, कुछ forest fire जो होता है वो accidental होता है, पर total forest fire का 95% forest fire जो है, वो man-made forest fire है, इसको control पड़ना पड़ेगा to conserve our biodiversity, planting grass species for soil conservation and improvement of soil fertility, पास्चर लेंड में grass species को बोना पड़ेगा लगाना पड़ेगा palatable grasses को to improve soil fertility and conservation of soil, reforestation in degraded forests and agriculture wastelands with suitable tree species which are viable, genetically superior and disease resistant. हमको reforest करना पड़ेगा उन plants का जो कि genetically superior हो, जो fast growing हो, जो disease resistant plants हो, to maintain the biodiversity. protection of forest from illegal felling and overgrazing, tree को illegal felling, से बचाना पड़ेगा जिससे बाड़ेश्टी को maintain कर से, establishment and maintain of germ plants bank for further genetic improvement, तो further genetic improvement के लिए हमको genetically या genetic improvement and breeding technology को adopt करना पड़ेगा. The maintenance and preservation of germ plants of vegetative propagated species, वो species, वो plants जो vegetative means से propagate होते हैं, उनके germ plus bank को भी preserve करना पड़ेगा. Improvement of the heredity of trees and proper adaptation of breeding techniques, plant की heredity को maintain करना पड़ेगा, जिससे कि हम इसको further multiply कर सकें और purity को maintain कर से, the management of natural forests, which will ensure future productivity and environmental stability. हमको natural forest को manage करना पड़ेगा, जिससे कि productivity or environmental stability maintain होते है, जिससे biodiversity maintain होते है. जिससे कि फड़ेगा, follow principles and procedures of social forestry, to minimize the stress on the exploitation of renewable forest resources. Social forestry is practice of forestry outside the conventional forest area. वो forest area जो इंडियन forest एक 1927 के बेसिस पर forest area notified है, उसके अलावा उसके बाहर के जो छेत्र में जो भी हम activities करते हैं, चाहे वो farm forestry हो, चाहे वो urban forestry हो, चाहे वो aesthetic forestry हो, चाहे वो roadside plantation हो, ठीक है, urban forestry हो, margin land forestry हो, इसको हम social forestry कहते हैं. Social forestry का मतलब है, practice of forestry outside the conventional forest area, तो हमको इस area को बढ़ाना पड़ेगा, जिससे forest के उपर, forest resources के उपर जो pressure हो कम हो सके. Conservation of endangered and endemic species in natural forest. Natural forest में जो endangered species हैं, जो endemic species हैं, उनको conserve करना पर हो. Proper utilization and management of non-wood forest based resources. जो forest based resources हैं, उनका proper या judicious use करना पड़ेगा. Implementation of effective and scientific methods of water, soil and air pollution control, to ensure high productivity of the biomass. Biomass productivity को बढ़ाने के लिए, soil, water, air pollution को चेक करना पड़ेगा. Improper mining activity should be stopped to check land degradation. If required, mined area, minimum disturbance or minimum failing in mined area, and area cleared under mining activity, area equal to that area should be a forested. Promote conservation and sensible use of forest products for mankind and ecosystem. जो भी forest produce है, उसका sensible use करके, ecosystem को maintain करने पही पाइड़ेश की maintain. Control of soil erosion and establishment of vegetative cover. हमको अधिक से अधिक vegetative cover को maintain करना पड़ेगा, और soil erosion को control करना पड़ेगा. Check destructive activity of poachers. Poachers के activities, killing of wild animals को रोगना पड़ेगा, to maintain biodiversity. Stabilization of water table, water table को maintain करना पड़ेगा. Development of renewable resources, renewable resources को maintain करना पड़ेगा. Promoting the habitat improvement, conservation and restoration of species. Stabilization of national parks, wildlife centuries for the preservation of natural biotic communities. हमको national parks को wildlife centuries को और को preserve करना पड़ेगा, maintain करना पड़ेगा. Stabilization of biosphere reserves, biosphere reserves को establish करना पड़ेगा, to maintain flora and fana in these areas. Implementation of modern tools of aerial photography, data collection of plants, animals and detection of forest fire, educational programs and monitoring of animal movement. The latest technology है, उनको adopt करके, हमको forest fire को detect करना पड़ेगा, और उसको forest fire को रोगना पड़ेगा, जिससे बाड़ास्टी मेंटेन होगी. And last, implementation of educational programs to promote the knowledge of conservation and preservation of wild through literature, through scientific exhibitions, audio-visual aids, conferences on environmental conservation. हमको public के अंदर environmental education, environmental awareness डवलप करना पड़ेगा, जो भी problems है, बायोडास्टी को reduce करने के लिए, या disrupt करने में, या जो भी environmental crisis है, उसके बारे में आम public को बताना पड़ेगा, चाहे वो literature के थुरू हो, चाहे audio-visual के थुरू हो, चाहे किसी भी means से, लोगों के अंदर, हमको awareness डवलप पड़ेगा, कि जो problem है, environmental crisis है, environmental issues है, उनको तुरंत, जितनी जल्दी हो सकता है, practically उसको ठीक करने के लिए, हमको effective policies बनाने हो, या step उठाने हो, उसको करना पड़ेगा, otherwise, आने वाले generation के लिए, जो ये समय होगा, वो बहुत tough होगा, इसके साथ, मैं अपने lecture को यहीं पर, खतम करता हूँ,